Hello dear students, welcome to my channel Excellent English Zone. Today we are going to discuss the short answers of the lesson A Letter to God, class 10th. तो आज हम क्लास टेंथ के first lesson A Letter to God के शॉर्ट आंसर्स कवर करने जा रहे हैं। लेसन इसका डिटेल में मैंने पढ़ा दिया है, दो वीडियो में इसे कंप्लीट किया है, तो आप जिसने ना पढ़ा हो पढ़ लें, इसके बाद ये शॉर्ट आंसर्स भी कंप्लीट कर लें। तो let's start the important short answers of the lesson. Question 1 is who was Lencho, where did he live? Simple सा आंसर बनता है इसका। क्वेश्चन है कि लेंचो कौन था, वह कहाँ रहता था। आंसर है हमारा Lencho was a farmer who lived with his family on the peak of a low hill. Lencho एक फार्मर था, किसान था। वह अपनी फैमिली के साथ निचली पहाड़ी की चोटी पर रहता था। He worked hard with his sons in his fields. वह अपने खेतों में अपने बेटों के साथ मेहनत से कार्य करता था। Really he was an ox of a man. वास्तव में वह एक बैल की तरह काम करने वाला व्यक्ति था। तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट होता है। What were Lencho's main problems? Lencho की मुख्य समस्याएँ क्या थीं? तो आंसर है हमारा Lencho's main problem was that his crops were destroyed in the hailstorm. Lencho की मेन प्रॉब्लम यह थी कि उसकी जो फसल थी वह ओलावृष्टि में नष्ट हो गई थी। Now he had nothing to sow again and for the food for his family. अब उसके पास खेतों में फिर से बोने के लिए और अपने फैमिली को सपोर्ट करने के लिए, पेट भरने के लिए या भोजन के लिए कुछ भी नहीं था। These were his main problems, और यही उसकी मुख्य समस्याएँ थीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा how did Lencho feel when it began to rain? Lencho ने कैसा महसूस किया जब बारिश होने लगी? तो क्योंकि लेसन में आपने पढ़ा है कि उसके खेतों को बारिश की ज़रूरत थी, तो जब बारिश हुई तो उसने क्या महसूस किया? आंसर बनेगा हमारा when it began to rain Lencho was very glad. जब बारिश शुरू हो गई तो लेंचो बहुत खुश था। He regarded his field with satisfied expression. उसने बड़े संतुष्ट भाव से अपने खेतों को देखा। He called raindrops the five cents.
और उसने रेन ड्रॉप्स को फाइव सेंट्स कॉइन्स कहकर पुकारा। तो ये उसकी भावनाएँ थी जब बारिश हुई। क्वेश्चन कंप्लीट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Why does the person call the rain drops new coins? व्यक्ति ने, लेंचो ने न्यू कॉइन्स क्यों कहकर पुकारा रेन ड्रॉप्स को? आंसर होगा हमारा, the person calls the rain drops new coins because, उस व्यक्ति ने रेन ड्रॉप्स को न्यू कॉइन्स कहकर पुकारा क्योंकि they would enrich the harvest which will give him money. ये बारिश जो थी वह उसको फसल प्रदान करती और जो उसे पैसा प्रदान करते, पैसे से सुशोभित कर देते। इसलिए एक तरह से नकदी फसल के रूप में थी और इसी कारण से उसने इसे बारिश की बूंदों को न्यू कॉइन्स कहकर पुकारा। Next question, most important question है, how long did the rain, the hail rain, what damage did the hail storm do? How long did the hail rain, hail ओले कितने समय तक बरसे, और what damage did the hail storm do, और ओलों ने क्या नुकसान किया। मोस्ट इंपॉर्टेंट आंसर है। आंसर होगा हमारा, the hail rained for an hour, ओले पूरे एक घंटे तक बरसे। The field was white as if covered with salt, field खेत बिल्कुल सफेद हो गए थे जैसे कि नमक से ढक गए हों। Not a leaf remained on the trees, पेड़ों पर एक भी पत्ती नहीं रही थी। The corn was totally destroyed, और अनाज भी पूरी तरह से नष्ट हो गया था। तो इस तरह से पूरे एक घंटे तक उसकी घाटी पर ओले बरसे और खेत का सब कुछ नष्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है हमारा, what did Lencho write to God? Lencho ने भगवान को क्या लिखा? तो इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसी के नाम पर लेसन का टाइटल है। क्या लिखा उसने? आंसर है, Lencho wrote to God that, indirect way में हम राइट करेंगे, लेसन में डायरेक्ट वे में दिया हुआ है। तो कहता है कि Lencho wrote to God that, Lencho ने भगवान को लिखा कि if he did not help him, अगर वह उसकी मदद नहीं करेंगे तो he and his family would go hungry that year, तो वह और उसका परिवार इस साल भूखों मर जाएगा।
So he needed hundred pesos in order to sow his field again. इसलिए उसे अपने खेतों में फिर से बीज बोने के लिए सौ पीसोज की आवश्यकता है। And to live until the crop come, और तब तक जीने के लिए जब तक कि फसल नहीं आ जाती है, तो खेतों को बोने के लिए और अगली फसल तक जीने के लिए उसे हंड्रेड पीसोस की आवश्यकता है। तो ये उसने भगवान को लिखा। नेक्स्ट एंड इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, Lencho had only one hope, what was it? Lencho को केवल एक ही आशा थी, वह क्या थी? छोटा सा आंसर है, Lencho had only one hope. Lencho को केवल एक ही आशा थी, and it was help of God. और यह आशा किसकी थी? भगवान से मदद की आशा थी। यही कारण है कि उसने किसी से मदद नहीं मांगी और केवल भगवान को पत्र लिखा। तो ये क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा हमारा, how much money did Lencho need and how much did he get? Lencho को कितने पैसे की आवश्यकता थी और उसे कितने मिले या उसने कितने रुपए प्राप्त किए? तो जैसा कि लेसन में आपने पढ़ा है कि हंड्रेड पीसोस की ज़रूरत थी, तो आंसर भी यही होगा, Lencho needed one hundred pesos. Lencho को वन हंड्रेड पीसोस की ज़रूरत थी, but he got only seventy pesos. लेकिन उसे केवल सेवेंटी पीसोस ही मिले, प्राप्त हुए। अब इसके बाद एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है, why was Lencho annoyed with the postal employees? Postal employees से वह नाराज क्यों हो गया? आंसर होगा हमारा, when Lencho got only seventy pesos in the envelope. जब लेंचो ने लिफाफे में केवल सत्तर पीसोज पाए तो ही थॉट that, उसने सोचा कि the rest of the money was taken by the postal employees. बाकी का जो पैसा है, थर्टी पीसोज रह गए हैं, वो बाकी का पैसा जो पोस्टल एम्प्लॉयज़ हैं उनके द्वारा निकाल लिया गया है। So he was annoyed with them, इसलिए वह उनसे नाराज हो गया। तो हमने देखा यह था लेंचो का भगवान के प्रति विश्वास कि उसको किसी भी तरह से पोस्टल एम्प्लॉयज़ ने पैसे एकत्रित करके उसे भेजा जिससे कि उसका विश्वास न टूट पाए, लेकिन उसने उन पर ही ब्लेम लगा दिया क्योंकि उसे इतना विश्वास था कि भगवान ने सौ पीसोज भेजे होंगे, बाकी केस में जो तीस पीसोज नहीं है वो पोस्ट ऑफिस के कर्मचारियों ने ही निकाल लिए होंगे।
तो इस तरह से ये लेसन आपका कंप्लीट होता है। इसमें हमने सभी इंपॉर्टेंट शॉर्ट आंसर्स कवर किए हैं। हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट हैं बोर्ड एग्जाम में आने के लिए, तो इसे ज़रूर कवर करें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप कंटिन्यू अपने सिलेबस को कंप्लीट करना चाहते हैं तो मेरी चैनल से जुड़े रहें। इस चैनल पर पूरा कोर्स, कंप्लीट कोर्स दिया जाएगा, तो परफेक्टली आपको सब कुछ दिया जाएगा। तो प्लीज़ जुड़े रहें, स्टे रहें। Thanks for watching video.